हेलो स्टूडेंट्स, मैं अमरीश शर्मा। जैसे कि मैंने आपसे प्रॉमिस किया था कि मैं हर संडे आपके लिए एक मोटिवेशनल वीडियो डाला करूँगा, जिससे आप अपनी पढ़ाई की ऊंचाइयों को, चरम सीमा को छू सकें और आप कभी भी पढ़ाई से ना उबें। तो आज हम गुरु व शिष्य के संबंधों के बारे में गहनता से जानने का प्रयास करेंगे और वो प्रयास होगा कि किसी प्रकार एक अध्यापक, किस प्रकार एक अध्यापक अपने छात्रों से क्या प्राप्त करना चाहता है, उसका क्या उद्देश्य है, अपने छात्रों से क्या प्राप्त करना चाहता है। वह है केवल ध्यान, वह लगन, वह उसका समर्पण। अपने ज्ञान को बढ़ाने में उस ज्ञान को जीवन की आधारशिला बनाना ही हमारा लक्ष्य होना चाहिए। हाँ, मैं मानता हूँ कि कठिनाइयाँ भी हमारे जीवन का मूल अंग हैं, पर उस ज्ञान रूपी तलवार से उस कठिनाई को हमें काटना होगा। वह ज्ञान रूपी तलवार का निर्माण हमें अपने आदर्शों को स्थापित करके प्राप्त करना होगा, क्योंकि जब आपके आदर्शों का निर्माण होगा तभी आप अपने से बड़ों, गुरुओं व माता पिताओं के द्वारा दिए हुए ज्ञान को प्राप्त कर सक पाएँगे, उसको अच्छी प्रकार से प्राप्त कर सकते हैं, अर्थात सीख सकते हैं। वह हर स्थिति में उस दिए हुए ज्ञान का प्रयोग आप स्वतः ही कर सकेंगे। इस बात को हम एक छोटी सी कहानी के माध्यम से समझाने का प्रयास करते हैं। एक बार एक कॉलेज में कक्षा के दौरान, एक बार एक कॉलेज में कक्षा कक्ष के दौरान एक स्टूडेंट्स की घड़ी चोरी हो गई। वह घड़ी इतनी कॉस्टली थी, इतनी महँगी थी कि उसने तुरंत अपने कक्षा अध्यापक से कहा, शिकायत की कि मेरी घड़ी सर चोरी हो गई, जो लगभग हज़ारों रुपए की थी, हज़ारों या लाखों रुपए की थी, यानी कि बहुत कॉस्टली थी। तो कॉलेज में पढ़ने वाले बच्चों में से किसी एक ने ही उसको चुरा लिया था, इसलिए उस शिक्षक ने उस कमरे के सारे दरवाजे बंद करा दिए ताकि कोई बाहर ना जा सके। तो अब शिक्षक ने क्या किया, प्रत्येक बच्चों की आँखों पर पट्टी बाँध दी ताकि वे किसी को ना देख सके कि घड़ी किसके पास से मिली। जब उन्होंने प्रत्येक की चेकिंग की, प्रत्येक को बैग देखा, उसकी जेब देखी, तो किसी के पास से उन्हें वो घड़ी मिल गई। वह जिसकी वो घड़ी चुराई थी, जिसकी वो घड़ी थी, उसको वापस कर दी। चलो कोई बात नहीं, समय गुजरता गया, कई साल कई वर्ष गुजर गए। जिस बच्चे ने वो घड़ी चुराई थी कुछ सालों बाद वो इस पद पर पहुँच गया कि कोई फ़ंक्शन उस स्कूल में था और वहाँ पर चीफ गेस्ट के रूप में इनवाइट किया गया, जिसने वो घड़ी पहले चुराई थी। वो आया और उसने उस शिक्षक को देखा और उनको अलग बुलाया, उनका चरण वंदन किया और उनके चरणों में गिरकर रोने लगा कि सर मैं वही हूँ जिसने उस दिन घड़ी चुराई थी। तो अब सर का जवाब सुने, सर ने क्या कहा कि बेटे मुझे भी नहीं पता कि वो घड़ी तुमने चुराई थी। क्यों नहीं पता सर को? क्योंकि सर ने भी अपनी आँख पर पट्टी बाँध ली थी। जब सर ने प्रत्येक बच्चों की आँखों पर पट्टी बांधी तो मैंने भी अपनी आँखों पर पट्टी बाँध ली थी। क्यों? इसका कारण क्या था? ताकि मेरे नज़रों में, मेरी नज़रों में तुम या कोई अन्य बच्चा न गिर जाए। इसलिए उस अध्यापक ने क्या किया, बच्चों के साथ साथ अपनी आँखों पर पट्टी बाँध ली। तो शिक्षक भी काफ़ी गौरवान्वित हुए। क्यों? क्योंकि बच्चे ने उनसे कहा कि मैं वो हूँ और आज मैं एक इस पद पर पेशे से अधिकारी हूँ, जिलाध्यक्ष हूँ, जिलाधिकारी हूँ कि आपने मुझको यहाँ पर चीफ गेस्ट के रूप में इनवाइट किया, बुलाया। तो बच्चों, ये हमारी आज की कहानी थी। तो प्रत्येक स्टूडेंट्स एंड सुनने वाले अन्य व्यूअर्स हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर करें। धन्यवाद।